हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जारों कि कैसे आप अपने Redmi 13C, Android mobile phone में आप अपने mobile phone के storage को आप कैसे बढ़ा सकते हैं आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वालों तो चलिए आप वीडियो को में स्टार्ट कर लेते हैं देखें दोस्तों आप अपने mobile phone के storage को आप तीन तरीकों से बढ़ा सकते हैं पहले तरीका यह होता है कि आप अपने mobile phone में किसी भी memory card का यूज कर सकते हैं जिससे आपके phone का storage बढ़ जाता है, और दूसरा तरीका यह होता है कि आप अपने mobile phone में किसी भी third party application का use कर सकते हैं, जैसे कि play store में काफी सारे cloud storage app अवे लेवल होते हैं, ठीक है, और तीसरा तरीका यह होता है कि आप अपने phone से फालत हुआ data अगर हटा देंगे, देखने को मिलेगी, तो जिस जिस आपके अंदर आपको backup setting मिल जाती है, उन सभी apps में से backup setting को आपको बंद करना है, यहाँ पर मैं आपको समझाने के लिए example के लिए अपने mobile phone की gallery को open कर लेता हूँ, ठीक है, mobile phone की gallery में देखे, right side की top पर यह profile picture होती से tap करना है, आपका यह page आएगा, इस page में देखे, backup setting है, तो यह backup is off लिखा हूँ है, क्योंकि मैंने इस app की backup setting को पहले से बंद कर रखा है, अगर आपकी backup setting यहाँ पर चालू रहती है, देखे दोस्तों, यहाँ पर मैं backup setting को इसलिए बंद कर रहा हूँ, apps की, क्योंकि अगर यह setting चालू रहती है, तो इससे हमारे phone का storage जल्दी फूल हो जाता है, तो इसलिए आपको इन backup setting को बंद रखना है, जिससे आपके phone का storage बढ़ जाएगा, ठीक है, अगला process आपको यह करना है, कि आपके mobile phone में जितने भी apps है, इन सभी apps को reset करना है, यानि कि इन सभी apps का data clear करना है, कैसे, देखे अगर आप अपने mobile phone के किसी भी app को, अगर आप उंगली से दबा के रखेंगे, तो आपका एक छोटा सा page open हो जाएगा, इस तरीके का, इस छोटे से page में आपको यह app info लिखा मिलता है, इसे tap करना है, या फिर circle के अंदर जो i button है, इसे tap करना है, आपका यह एप info का पेज उपन होगा इसमां आपको इस टोरेज पे टाप करना है इसके निदर आपको नीचे clear data पे टाप करना है आपको आतिके पेज आपको एक persistent alcohol आपको करना है इसमां पेज का देकर करना है लगसा जुडकिंTH जो data के सामने अला data भी आपका यह zero हो जाएगा यह दोनों आपका zero हो जाना चीज के सामने अला ठीक है तो इस तरहीं से आपको अपने mobile phone के सभी apps को reset करना है जिससे आपके phone का storage बढ़ जाता है ठीक है अब दूस्तों अगला काम यह करना है देखे आपके जो है न अपने mobile phone मे इस्तमाल नहीं करते हूं सभी फालतू के apps को अपने phone से अनिस्टॉल कर देना है ऐसा मैं इसलिए क्यारों देखे जब भी आप अपने phone में किसी भी app को जब इंस्टॉल करते न तो वो जो app होता है इंस्टॉल होने के बाद आपके phone का internal storage कवर करता है तो इसलिए आपको phone से फालतू के apps हटा देना है इससे इसलिए इससे आपका जो storage है वो आपका phone का बढ़ जाएगा ठीक है अगला काम यह करना है कि आपको अपने phone की गैलरी को open करना है फोन की गैलरी में आपकी जितनी फालतू की फोटो वीडियो आपने रख रखे न सारी की सारी फालतू की फोटो वीडियो पर्मानेंट डिलीट कर दिने जिससे फोन का storage बढ़ जाता है ठीक है अब दोस्तों अगला process एक करना है कि mobile phone को reset करना है देखे दोस्तों mobile phone को reset आप में reset आपको लिखना है या फिर factory reset इन दोनों में से एक लिखना है आपको नीचे यह option शो हो जाएगा factory reset का इसे आपको tap करना है आपका phone आपको directly setting page में लेकर आएगा आपको नीचे की set यह erase all data का option tap करना है इससे आपको mobile phone reset हो जाएगा और आपके phone का storage बढ़ जाएगा लेक आपको पहले से नोट करके रखना है यह दो काम आपको पहले करने उसके बाद ही आपको अपने mobile phone को reset करना है ठीक है तो दोस्तों इस वीडियो मेरे बताय हुए सारे process आपको use करने इससे आपके phone का storage बढ़ जाएगा ठीक है